हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BROZEET-LS सिरप के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल म्यूकस वाली खांसी, बलगम वाली खांसी के पर्पज़ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं BROZEET-LS सिरप, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। एल एम बी कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है, सौ एम एल की पैकिंग होती है, एक सौ दस एक सौ बीस रुपये इसका प्राइस होता है। अब बात करते हैं BROZEET-LS सिरप में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको तीन तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है एम्ब्रोक्सोल, दूसरा कॉम्बिनेशन है लीवोसल्ब्यूटामोल और तीसरा कॉम्बिनेशन है गुआफेंसिन। अब तीनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो कि एक तरीके का म्यूकोलाइटिक एजेंट है, एंटी अस्थमेटिक और एंटीटसिव क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, जो कि एम्ब्रोक्सोल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ब्रोंकोपल्मोनरी डिसीज़ में पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यह अस्थमा के पर्पज़ में भी दिया जाता है। इसके साथ ही साथ रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे सूखी खांसी में भी इस्तेमाल करने के लिए देते हैं एम्ब्रोक्सोल कॉम्बिनेशन का। दूसरा कॉम्बिनेशन है लीवोसल्ब्यूटामोल। लीवोसल्ब्यूटामोल जो कि एक तरीके का एंटी अस्थमेटिक मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ selective beta two adreno receptive agonist है, जो कि इसका इस्तेमाल अस्थमा के पर्पज़ में किया जाता है। इसके अलावा इसे ब्रोंकोस्पाज्म के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, जो कि एयरवेज की पाइप जो होती हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की समस्या होती है तो उन सभी पर्पज़ों में भी लीवोसल्ब्यूटामोल काफ़ी कारगर होता है। तीसरा कॉम्बिनेशन है गुआफेंसिन, जो कि यह एक तरीके का एक्सपेक्टोरेंट के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड चेस्ट होती हैं म्यूकस के जम जाने के कारण, तो उनको यह क्लियरेंस करने में काफ़ी कारगर होता है। कॉमन कोल्ड कफ जैसी समस्या होती हैं या किसी प्रकार की कोई इन्फेक्शन होती है तो उनको यह क्योर करता है। एलर्जी कंडीशन में होती हैं तो उन सभी को भी क्योर करने में काफ़ी कारगर होता है। तो यह तीनों ही कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के बलगम वाली खांसी को दूर करने के लिए, इससे जुड़ी और भी समस्याओं को दूर करने के लिए काफ़ी कारगर होती हैं। इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। नॉर्मली बारह साल से जो नीचे के एज होते हैं उनमें यह ढाई एम एल से पाँच एम एल तक दिया जाता है दिन में एक से दो बार। इसके अलावा बारह साल से जो नीचे ऊपर के होते हैं उन्हें पाँच एम एल से साढ़े सात एम एल तक दिन में दो बार इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसे आप डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद करें, जो कि आपको किसी प्रकार की कोई नुकसान देखने को ना मिले। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, पेट में दर्द होना, चेहरे पे सूजन होना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिलते हैं तो आपको यह सूट नहीं करो और आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। बात करें किससे नहीं लेना है, अगर आप pregnant lady, breast feeding mother, sugar के पेशेंट हैं, किसी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद इस्तेमाल करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। अगर आप नॉर्मल व्यक्ति भी हैं तो उस कंडीशन में भी आप डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। तो यही था BROZEET-LS सिरप के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.